Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ sentences जो कि उर्दू टू इंग्लिश हम बनाएंगे और इसमें हम सीखेंगे कि how to learn to make sentences. लेकिन इस वीडियो में हम इंटेरोगेटिव sentences बनाएंगे। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम सेंटेंस बनाएंगे। सेंटेंस है हमारे पास, क्या तुम मुझसे बात करोगे। ये सेंटेंस है फ्यूचर इंडेफिनाइट। तो फ्यूचर इंडेफिनाइट का फॉर्मूला होता है, इसका स्ट्रक्चर है will plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो इसी के अकॉर्डिंग हम इस उर्दू से इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे सेंटेंस को। सबसे पहले हमारे पास वर्ड है क्या, तो इसके लिए हम जो है वह यूज करेंगे will. Will, और हमारे पास सब्जेक्ट क्या है, तुम। तुम के लिए यूज होता है यू। इसके बाद है बात करना, बात करने को कहते हैं टॉक। Will you talk, आखिर में क्या है, मुझसे बात करोगे, तो हम यूज करेंगे to me. Will you talk to me. तो इस, इस स्ट्रक्चर को हमने देखते हुए सेंटेंस को ट्रांसलेट किया, तो सेंटेंस क्या बना हमारा, will you talk to me. चलें आगे बढ़ते हैं सेकंड सेंटेंस पर। तो सेकंड सेंटेंस है, क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं। ये सेंटेंस है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का इंटेरोगेटिव स्ट्रक्चर क्या होता है, चले देखते हैं। सबसे पहले आता है इज एम आर, क्योंकि ये क्वेश्चन है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, तो इज एम आर पहले आएगा, फिर आएगा प्लस सब्जेक्ट, फिर आएगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी और प्लस ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट है आप, तो आपके लिए हम क्या यूज करते हैं, यू, ठीक है। और क्या, तो यू के लिए हम कौन सा जो है वो, अ, क्वेश्चन क्या इस किससे स्टार्ट करेंगे, हम यूज करेंगे आर। तो सबसे पहले आएगा आर, इसके बाद आएगा हमारा सब्जेक्ट जो कि है यू, और इसमें एक्शन वर्ब क्या है, एक्शन वर्ड है लिसन, सुनना। तो लिसन के साथ हम वर्ब की, वर्ब के साथ हम आईएनजी लगा देंगे, आर यू लिसनिंग, और सुन रहे हैं तो इसके साथ आएगा to me, are you listening to me. इसके बाद हमारा सेंटेंस है, क्या आप मुझे जानते हैं। तो ये कौन सा सेंटेंस है, ये सेंटेंस है हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का इंटेरोगेटिव, ठीक है। तो आपको पता है कि प्रेजेंट इंडेफिनाइट का इंटेरोगेटिव का फॉर्मूला जो स्ट्रक्चर होता है वह क्या होता है, इसके साथ हम लगाते हैं डू डज प्लस वर्ब की first form plus object. Do हम यूज करते हैं आई यू दे के साथ, और डज यूज होता है ही शी इट और किसी नेम के साथ। तो हमारे पास यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है हमारे पास आप। तो आपके साथ हम क्या यूज करेंगे, सबसे पहले हम यूज करेंगे, आपको कहेंगे यू, और यू के साथ हम क्या यूज करते हैं, डू। तो सबसे पहले आ जाएगा डू, इसके बाद सब्जेक्ट आ जाएगा डू यू, और जानने को क्या कहते हैं, नो। डू यू नो, मुझे को कहेंगे me, do you know me.
तो इस तरीके से हम जो है वो एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाएँगे और इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमने ये सेंटेंस बनाया डू यू नो मी इसके बाद सेंटेंस है, क्या तुम ऑफ़िस नहीं जाओगे? तो ये सेंटेंस जो है वो इंटेरोगेटिव भी है और नेगेटिव भी है और ये फ्यूचर इंडेफिनेट का सेंटेंस है इंटेरोगेटिव तो उसका स्ट्रक्चर होता है विल प्लस सब्जेक्ट और ये नेगेटिव सेंटेंस भी है तो हम इसके साथ नॉट लगाएँगे। फिर आएगा वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क तो हमारे पास अभी सब्जेक्ट है। अगर सब्जेक्ट कुछ कोई भी हो यू हो आई हो दे हो वी हो या फिर ही शी हो तो फ्यूचर में हम ज़्यादातर विल यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन में लगाएँगे विल इसके बाद आएगा सब्जेक्ट सब्जेक्ट आएगा सब्जेक्ट के बाद आएगा नॉट नहीं के लिए, और वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आएगी go will you not to go और नहीं जा रहे ऑफ़िस क्या तुम ऑफ़िस नहीं जाओगे? Will you not to go to office इसके बाद हमारे पास सेंटेंस है, तुम कब मिलोगे? तो ये फ्यूचर इंडेफिनिट सेंटेंस है, लेकिन इसमें जो है वो वर्ड यूज़ हुआ है कब। तो कब के लिए हम यूज़ करेंगे सबसे पहले W H family word W H family words क्या होते हैं? जैसे कि व्हाट वेयर वाई व्हेन इसके साथ आएगा, क्योंकि ये फ्यूचर इंडेफिनिट है तो हम यूज़ करेंगे विल प्लस विल फिर आएगा सब्जेक्ट फिर आएगा प्लस सब्जेक्ट वर्ब सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म और फिर आएगा एंड में ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क तो सबसे पहले हम W W H family word use करेंगे। कब के लिए हम यूज़ करते हैं व्हेन तो सबसे पहले आएगा व्हेन फिर आएगा according to the structure will फिर सब्जेक्ट है you when will you meet मिलने को कहते हैं मीट तो व्हेन विल यू मीट अब हमारे पास सेंटेंस है, तुम वापस कैसे आए? वापस कैसे आए, इससे हमें यह पता चलता है कि ये पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है और इसमें पूछा गया है कि तुम वापस कैसे आए। ठीक है तो इसमें W H family word use होगा कैसे के लिए। तो कैसे के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? W H family word plus did past indefinite का इंटेरोगेटिव फार्मूला यूज़ करेंगे। वो डब्ल्यू एच फैमिली के बाद हम प्लस डिड प्लस सब्जेक्ट इसके बाद आएगा वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म और फिर आएगा एंड में ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क ठीक है तो कैसे के लिए क्या यूज़ होता है? हाउ डिड इसके बाद हमारे पास सब्जेक्ट है यू हाउ डिड यू आना, आए कैसे? तो किसके लिए यूज़ करेंगे? कम और वापस के लिए back how did you come back verb की फ़र्स्ट फॉर्म यूज़ होगी और क्वेश्चन स्टार्ट किससे होगा? डब्ल्यू एच फैमिली से। और इसके बाद हम पास्ट इंडेफिनिट पास्ट इंडेफिनिट का इंटेरोगेटिव है तो how did you come back ये यूज़ करेंगे। इसके बाद हमारे पास सेंटेंस है, तुमने पढ़ाई क्यों छोड़ दी? तो इसमें भी जो है वो वर्ड यूज़ हो रहा है क्यों? और ये पास्ट इंडेफिनिट का इंटेरोगेटिव है तो उसका फॉर्मूला होगा डब्ल्यू एच फैमिली इसके बाद आएगा प्लस डिड प्लस सब्जेक्ट फिर आएगी वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म और एंड में आएगा ऑब्जेक्ट क्यों के लिए W H family word use होगा वाई इसके बाद हम यूज़ करेंगे डिड वाई डिड सब्जेक्ट आएगा यू वाई डिड यू अच्छा छोड़ने को हम लीव भी बोल सकते हैं और ड्रॉप भी बोल सकते हैं। तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे drop why did you drop पढ़ाई को क्या कहेंगे? Studies so why did you drop studies इसके बाद हमारा सेंटेंस है, तुम कुछ बोलना चाहते हो? अगर ये सेंटेंस यू इस तरह होता कि क्या तुम कुछ बोलना चाहते हो तो हम किससे स्टार्ट करते? डब्ल्यू एच फैमिली से हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते। लेकिन ये सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का इंटेरोगेटिव तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का फॉर्मूला क्या होता है? Do does plus subject plus verb की फ़र्स्ट फॉर्म फिर आता है ऑब्जेक्ट तो यहाँ पर जो है वो सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है कि तुम कुछ बोलना चाहते हो, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का इंटेरोगेटिव है। तो हमारे पास यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? तुम है यू है तो यू के साथ क्या यूज़ होता है? डू तो सबसे पहले क्या आ जाएगा? डू इसके बाद आएगा यू डू यू वांट चाहने को क्या कहते हैं? वांट डू यू वांट और to speak something do you want to speak something तुम कुछ बोलना चाहते हो? तो हमने इस तरीके से हम इस सेंटेंस को बनाएँगे। सबसे पहले आएगा डू फिर वांट डू के बाद यू वांट फिर आएगा do you want to speak something इसके बाद हमारे पास सेंटेंस है, तुम मुझे क्यों नहीं समझते हो? तो यहाँ पर क्या वर्ड यूज़ हुआ है? क्यों। तो ये सेंटेंस जो है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट है, लेकिन यहाँ पर क्यों वर्ड यूज़ हुआ है तो हम किससे स्टार्ट करेंगे? डब्ल्यू एच फैमिली से स्टार्ट करेंगे और बाकी स्ट्रक्चर वही रहेगा, जो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट के इंटेरोगेटिव का होता है। तो चलें स्ट्रक्चर को देखते हैं।
डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड जो है वो पहले आएगा। डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड के बाद आएगा डू या डज सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, फिर इसके बाद आएगा सब्जेक्ट, फिर आएगा नॉट क्योंकि ये इंटेरोगेटिव भी है और नेगेटिव भी, फिर आएगा प्लस सब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर सबसे एंड में आएगा ऑब्जेक्ट। तो हम सेंटेंस को स्टार्ट कैसे करेंगे? क्यों की इंग्लिश क्या होगी? वाई। सब्जेक्ट क्या है हमारा? यू। तो यू के साथ क्या आता है? डू। तो हम इसके साथ कॉन्ट्रैक्शन यूज करेंगे, why don't, why don't you, समझने को क्या कहते हैं? Understand. Why don't you understand me, तुम मुझे क्यों नहीं समझते हो? Why don't you understand me. तो इस तरीके से हम सेंटेंस को बनाएंगे। इसके बाद सेंटेंस है क्या तुम आज आ रहे हो? तो ये कौन सा सेंटेंस है? प्रेजेंट कंटिन्यूस। ठीक है, तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में जो है वो इसका स्ट्रक्चर होता है is am are plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म और इसके साथ आप आईएनजी लगाते हैं और प्लस ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो इसके साथ हेल्पिंग वर्ब यूज होते हैं इज एम आर, जो कि इंटेरोगेटिव में हम स्टार्ट में ले आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो है वो हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे। यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट क्या है? तुम। तुम के लिए यू, सो तो आर यूज होगा इसमें, तो आर यू, आने को क्या कहते हैं? Coming. Are you coming today. ठीक है, आर यू कमिंग टुडे, क्या तुम आज आ रहे हो? आर यू कमिंग टुडे। इसके बाद हमारे पास सेंटेंस है तुम कल कहाँ जाओगे। तो ये कौन सा सेंटेंस है? ये सेंटेंस है फ्यूचर इंडेफिनिट का इंटेरोगेटिव और ये साथ में है डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड वाला भी सेंटेंस। आपको कैसे पता चलेगा ये कि ये डब्ल्यू एच फैमिली का है? तो इसमें जो है वो सब्जेक्ट के बाद वर्ड यूज हो रहा है कहाँ, तुम कल कहाँ जाओगे। ठीक है, तो फ्यूचर इंडेफिनिट इंटेरोगेटिव क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है कि विल सबसे पहले आता है, इसके बाद सब्जेक्ट आता है, फिर इसके बाद आती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अगर सेंटेंस जो है वो डब्ल्यू एच फैमिली वाला है तो इसके साथ सबसे पहले जो लग जाएगा डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड लगेगा, फिर आएगा इसका जो है वो वर्ब विल आएगा और इसके बाद आएगा सब्जेक्ट और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, फिर ऑब्जेक्ट आएगा। तो सबसे पहले हम कहाँ के लिए क्या यूज करेंगे? वेयर, फिर आएगा विल, वेयर विल, फिर सब्जेक्ट क्या है? यू, वेयर विल यू, और जाओगे के लिए गो और कल के लिए टुमारो। सो किस तरह बनाएंगे सेंटेंस को हम? Where will you go tomorrow. Clear है आपको? ठीक है, तो चले आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद हमारे पास सेंटेंस है, कितने दिन लग जाएंगे। ठीक है, तो ये भी है फ्यूचर इंडेफिनेट का इंटेरोगेटिव सेंटेंस, लेकिन यहाँ पर क्या वर्ड यूज हो रहा है, कितने। तो ये सेंटेंस भी डब्ल्यू एच फैमिली के साथ जो है वो स्टार्ट होगा। इसके बाद हम वही पे फ्यूचर इंडेफिनेट के इंटेरोगेट का फॉर्म जो है स्ट्रक्चर फॉलो करेंगे, जो कि रहेगा इसका स्ट्रक्चर डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड सबसे पहले आ जाएगा, फिर आ जाएगा विल, फिर सब्जेक्ट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी इसके बाद, फिर ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो कितने के लिए क्या यूज होता है, हाउ लॉन्ग, फिर आएगा will, how long will, subject क्या है हमारे पास, यहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं है तो हम यूज करेंगे it. How long will it take, how long will it take. ठीक है, कितने दिन लग जाएंगे, how long will it take. इसके बाद है उसने क्या कहा। ठीक है, तो ये क्या है, पास्ट इंडेफिनिट का इंटेरोगेटिव, लेकिन इसमें हम वर्ड क्या यूज हो रहा है, क्या। ठीक है, तो इसमें भी डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड के साथ हम सेंटेंस बनाएंगे और इसका स्ट्रक्चर होगा W H family plus did, subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म और प्लस ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो सबसे पहले क्या के लिए क्या यूज करेंगे हम, व्हाट डिड, इसके बाद आ जाएगा डिड, अगर लड़का है तो ही और अगर लड़की है तो शी, व्हाट डिड और कहा के लिए से, व्हाट डिड ही से। ठीक है, नाउ क्लियर कि ये सेंटेंस हम किस तरह ट्रांसलेट करेंगे।